हलो, नमस्ते बच्चो, आज हम हिंदी में आपको एकनी बन देंगे, प्रदोशन को, प्रदोशन होता है, जो वातावरन को दूशित करता है, परियावरन को, तो उसे कहते हैं प्रदूशन प्रदूशन कई तरह से फैलता है गाड़ियों के तुमें से फैक्टरियों के तुमें से जो भी हम सांस लेते हैं और फिर छोड़ते हैं उससे प्रदूशन फैलता है हम लेते तो oxygen है और छोड़ते क्या है गारवन डाइक side तो हम अपना मलतियाग भी करते हैं उससे भी production फैलता है तो production तो कई तरह से होता है तो हमें उसको कैसे करना है दूर उसका भी उपाय देखना है तो production के बारे में हम आज इसके प्रस्ताव में पढ़ेंगे प्रस्तावना सर्व प्रथम जब मानव का अस्तेट्व इस दुनिया में आया उस समय सारा बातावरन अत्यंत निर्मल और शांत था यानि कि जब मानव इस दुनिया में आया तो बहुत कम अबादी थी थोड़े से लोग थे चारों और हर्याली थी, हर्याली कोई इंसान नहीं करता, चारों तरफ अपने आप हर्याली थी, अब केतों में तो हम अगर कुछ उगाना चाते हैं, तो उसी तरह के बीच डालेंगे, हमें सबजियां उगानी हैं, फल उगाने हैं, अगलत तरे के पोदे उगाने हैं, तो हम उसमें बोते हैं, आप पहाडों पर देखिए, कोई भी नहीं बोता हैं, अपने आप पेड उग जाते हैं, तो हरियाली ही हरियाली नजर आती है, चारों और हरियाली थी, और जीव जुनतु भी अपने आवासों में सुरक्षित रहते थे, आवास में जो उनके रहने के स्थान होते हैं, शेर जैसे गुफा में रहता है, बाकी जंगल तो जंगल में रहते हैं, तो भी सुरक्षित थे, धीरे धीरे मानव शिक्षित होता गया, शिक्षित में शिक्षा प्राप्ट करता गया और उसकी लालसा बढ़ती गई, यानि कि लालच बढ़ता गया, क्योंकि शिक्षा से वो बहुत तरह के उपाए सोचने लगा, आज भी इसका अंत नहीं हुआ है, जिसका दुष परिणाम है प्रदूशन की समस्या, जो दिन रात, दिन पर दिन भेंकर होती जा रही है, क लगाते हैं, जिससे व्यक्ति को अच्छे पैड़ना मिलते हैं, लेकिन उससे प्रदूशन की समस्या बढ़ जाती है, प्रदूशन का अर्थ और कारण, प्रदूशन का अर्थ है, परियावरन को प्रदूशित, परियावरन का प्रदूशित हो जाना, हमारे जीवन में पे हमें पता ही नहीं चाहती है, हुआ भा पहती है, पता ही नहीं चलता, क्योंकि दिखाई नहीं देति ना, हवा क्यसी चाहिए हमें? शुद, शुद हवा नहीं चाहिए, वायुजो शुद ही होनी चाहिए, वो किससे मेल से परियावरन बनता है प्रकृती ने इन में उचित संतुलन रखा है इन्तु मनुष्य ने अपने स्वार्थों के लिए इस संतुलन को बिगार दिया है जिस कारण प्रदूशन की समस्या ने जन लिया है अब प्रकृती क्या है जो भी नेचर है वो हमें क्या देती है वा हवा यह हमें सांस लेने में क्योंकि हवा के मिना तो हम जीवित नहीं रह सकते ना वायू ना हो तो जीवित नहीं रहेंगे तो प्रकृती ने संतुलन बना रखा है इतने सारे जंगल है जंगलों में इतने पेड़ हैं लेकिन मुनशी क्या करता जा रहा है इन जंगलों को समाप्त करता जा रहा है काटता जा रहा है जिससे क्या है पेड़ पोधे कम होते जा रहे है इसलिए तो कहते हैं पेड़ पोध पोधे हमारे जीवन का आधार हैं, ये परियावरन संतुलन को बनाई रखते हैं, हम सांस लेते हैं, कार्बन डाइकसाइड छोड़ते हैं, तो पेड क्या करते हैं, हमें ऑक्सीजन देते हैं, और कार्बन डाइकसाइड लेते हैं, और हम ऑक्सीजन क्रेहन करते हैं, और वायू छोड़ते हैं वे पुएड़ पुधे अपने भीतर लेते हैं और हमें ऑक्सिजन देते हैं ये परियावरन संतुलन को बनाए रखते हैं जनसंख्या बढ़ने से जमीन की कमी को पूरा करने के लिए वनों की अंधाधुन कटाई की गई जिसके कारण परियावरन संतु विगड़ गया और अनेक परकार के प्रदूशनों ने जन्म लिया है वहनों मिलों के धुएं तथा कोड़े करगट के धेरों से भी प्रदूशन होता है अब जितना जनसंख्या बढ़ेगी तो उसके लिए रहने के लिए स्थान चाहिए स्थान प्राप्त करने के लिए व ़ाहन के मतलब होता है तो यह वहन होते हैं तो मिलें भी जादा हो गई क्योंकि जितना समान में अधिक चाहिए तो मिल कर कणने भी अधिक लगाने पड़ते तो जितना मनुश्य सामान प्रयोग करेगा तो उसका कूड़ा अधिक होगा यानि कि हर तरह से वहन मिलों के धु से भी प्रधूशन होता है जब मनुश्य दूश्यत हवा में सांस लेता है तो शरीर के कोमल अंग ख्षती ग्रस्त हो जाते हैं अब हमें बाहर के तो सारे अंग दिखाई देते हैं हाथ पै नाक और जब हम सांस लेते हैं तो अंदर क्या है हमारे फेफड़े हैं उन शरीर के अंदर जो होते हैं अंग वो बहुत कोमल होते हैं तो शती ग्रस्त हो जाते हैं यानि की पिमार हो जाते हैं जिससे कैंसर ख्षय आदी असाधे रोग होने का खत्रा बना रहता है मनुश्य नितिप अपनी गंदगी नदियों वा तालबों में बहता रहता है जो हम तो वो भी तो नालियों में जाता है नालियों से बड़े नालों में जाता है नालों से फिर आगे और पड़ता है इस तरह से मीलों कारखानों से निकलने वाले गंदे रसाइनों को नदियों में छोड़ने के कारण वे प्रदूशित हो रही है अब मीलों कारखानों में जितन प्रदूशन को और अधिक बढ़ा रही है यानि कि हमारी जनसंग्या बढ़ रही है इसलिए चारों तरफ प्रदूशन भी बढ़ रहा है अब इसका समाधान क्या है तो हम पढ़ेंगे इसे प्रदूशन की भीषन समस्या के समाधान के लिए सरकार को पठोर कानून बनाकर उनको सक्ति से लागू करवाना चाहिए वन्नों की कटाई बंद की जानी चाहिए लोगों को अधिक से अधिक पेड लगाने और उनकी देखपाल करने के लिए जागरूप करना चाहिए लगा उपने जनम दिन पर तो हमें पेड लगाने चाहिए और उसकी देख भाल भी करनी चाहिए घर में छोट छोटे पोधे गमले में लगा सकते हैं जिससे हमारे घर का विवातावरन जो है शुद रहे सबसे जरूरी है कि प्रदूशन के खत्रों से जन जन को परिचित कराय जाए आधी कि डिकाई दिखाई नहीं दितीन वायू जब हम सांस लेते हैं तो गंदी वायू हमारे अंदर जाती है अगर उसमें दूशित कंभी प्रवेश करते हैं जिससे हम बीमार होते हैं तो इसका समस्या क्या है कि हमैं पता होना चाहिए कि प्रदूशन को कैसे साफ रखना है तो एक ही साधन है पेड अधिक लगाने है तीक है उपसंगार आज प्रदूशन की समस्या विश्व व्यापी है केवल हमारे देश की समस्या नहीं है पूरे विश्व की है परियावरण को स्वच्छवा शुद बनाने में हमें अपना पूरा सहयोग देना चाहिए अपने आसपास अधिक से अधिक पेड फोधे लगाने चाहिए और पुराने पेड़ों को काटने से रोकना चाहिए तब हम इस समस्या पर काबू पा सकते हैं तो आज हमने प्रदूशन के बारे में पढ़ा यह कैसा होता है किन किन कार्णों से होता है और कितने प् पेड लगाने हैं तो आप बच्चों को इस निबंद के माध्यम से एक शिक्षा लेनी है कि आप भी एक पेड अवश्य लगाएं यह प्रदूशन का प्रस्ताव पूरा आप अपनी कौपी में लिखिए और याद भी कीजिए ओके बाई